हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल वॉल्यूम स्टडी में। फ्रेंड्स, रेलवे भर्ती परीक्षा तीन ऑब्लिक दो हज़ार अट्ठारह वाले कैंडिडेट्स के लिए बहुत ही बड़ा ऑफिशियल अपडेट आ चुका है। साथ ही फ्रेंड्स, बहुत बड़ी खुशखबरी भी आ चुकी है, क्योंकि कैंडिडेट के ऑफिशियली replacement panel जारी कर दिए हैं और इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। फ्रेंड्स, कैंडिडेट के फर्स्ट replacement panel पहले ही जारी किए जा चुके हैं और अब सेकंड replacement panel भी जारी कर दिए हैं। साथ ही कैंडिडेट के जो फाइनल रिजल्ट हैं पैनल के रूप में वो भी जारी कर दिए हैं और इसमें बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जिनके वेटिंग भी क्लियर हुए हैं। फ्रेंड्स, इस video के अंत में बात करेंगे कि एएलपी और टेक्नीशियन वाले कैंडिडेट के replacement panel कब जारी होंगे। तो फ्रेंड्स, चलते हैं आरआरबी की ऑफिशियल वेबसाइट पर और देखते हैं replacement panel लिस्ट को। इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि रेलवे भर्ती की पल पल की अपडेट के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलते रहें। तो फ्रेंड्स, यहाँ से देखिए, government of India, ministry of railways, railway recruitment board Secunderabad, date देखिए चौबीस ग्यारह दो हज़ार बीस। Final result replacement panel two, centralise employment notice number C E N तीन ऑब्लिक दो हज़ार अठारह, junior engineer civil design and estimation P way works and track machine. तो फ्रेंड्स, इसको विस्तार से देखते हैं। यहाँ पर फर्स्ट में क्या लिखा हुआ है इसमें, यहाँ से देखिए, the following are the roll number of the candidates who are also provisionally selected and recommended for appointments based on the replacement recruitment due to non reporting against offer of appointment issued by the South Central Railway for the post of junior engineer category number two S C R, category number three S C R, category number बारह S C R and category number चौदह under C E N number तीन ऑब्लिक दो हज़ार अठारह। Their roll numbers are arrange in ascending order and not in order of merit. तो फ्रेंड्स, ये कैंडिडेट के डिटेल दिए हुए हैं। यहाँ पर देखिए कितने कैंडिडेट हैं जिनके फाइनल रिजल्ट जारी किए हैं, रोल नंबर दिए हुए हैं कैंडिडेट के कैटेगरी नंबर टू से साउथ सेंट्रल रेलवे से। तो जो कैंडिडेट इस replacement panel में जगह बनाए हैं, यहाँ से अपने अपने रोल नंबर्स मैच कर लीजिए। इसमें टोटल फिफ्टीन कैंडिडेट हैं कैटेगरी नंबर दो से और ये सारे के सारे कैंडिडेटों का WAITING CLEAR हुआ है, वेटिंग से ये कैंडिडेट आए हैं। इसके बाद नीचे देखिए, roll numbers of candidates of the category number three South Central Railway से। यहाँ से कैंडिडेट्स की बात करें तो टोटल फोर्टीन कैंडिडेट हैं और सभी के रोल नंबर इसमें मेंशन किए गए हैं। इसके बाद और नीचे चलते हैं तो यहाँ से देखिए कैटेगरी नंबर बारह के लिए साउथ सेंट्रल रेलवे में ये कैंडिडेटों के रोल नंबर दिए हुए हैं और इसमें टोटल ट्वेल्व कैंडिडेट शामिल हैं। इसके बाद कैटेगरी नंबर फोर्टीन के लिए केवल एक कैंडिडेट है। तो फ्रेंड्स, टोटल बात करें इस लिस्ट में कैंडिडेट की तो यहाँ से देखिए fifteen candidate, fourteen candidate, twelve candidate और वन कैंडिडेट, यानी पाँच चार नौ नौ और तीन बारह। और यहाँ से देखिए तीन और एक चार, यानी टोटल फोर्टी टू कैंडिडेट हैं जिनके WAITING CLEAR हुए हैं। अब इसके बाद सेकंड अपडेट को देखते हैं। इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एक बार और video को लाइक कर दीजिए।
तो फ्रेंड्स ये रहा सेकंड अपडेट। यहाँ से देखिए final result part panel seven centralise employment notice number तीन ऑब्लिक दो हज़ार अठारह junior engineer civil design drawing and estimation. यहाँ से देखिए कैंडिडेट के बेसिक डिटेल दिए हुए हैं और नीचे लिखा है कैटेगरी नंबर दो साउथ सेंटर रेलवे, यानी ये कैंडिडेट हैं जो कैटेगरी नंबर दो से साउथ सेंटर रेलवे के कैंडिडेट हैं। फ्रेंड्स अब इसमें बात करें कैंडिडेट की तो टोटल एक कैंडिडेट के part panel 7 और फाइनल रिजल्ट जारी किए हैं। फ्रेंड्स ये कैंडिडेट वेटिंग से नहीं है, इनका वेटिंग क्लियर नहीं हुआ है, इनका कोई डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन से रिलेटेड कोई इश्यू रहा होगा, इसलिए इन कैंडिडेटों को बाद में शॉर्ट लिस्ट किया है। अब फ्रेंड्स बात कर रहे हैं एएलपी और टेक्नीशियन वाले कैंडिडेट की, तो फर्स्ट में बात करते हैं एएलपी वाले कैंडिडेट की। फ्रेंड्स एएलपी वाले कैंडिडेटों के मैक्सिमम जोन में अभी ज्वाइनिंग और ट्रेनिंग के लिए कैंडिडेट को नहीं बुलाया है, ज़्यादातर कैंडिडेटों का अभी ज्वाइनिंग और ट्रेनिंग बाकी है, इसलिए सभी डिवीज़न आरआरबी को ये डेटा उपलब्ध नहीं करा रहे हैं कि कितने कैंडिडेटों ने ज्वाइनिंग नहीं किया है, कितने कैंडिडेटों ने ट्रेनिंग को बीच में छोड़ा है। तो आरआरबी के पास इसका पूरा डेटा अभी उपलब्ध नहीं है। जब तक पूरे कैंडिडेट ज्वाइनिंग और ट्रेनिंग नहीं कर लेते कंप्लीट, जब तक एएलपी का रिप्लेसमेंट पैनल आने का कोई चांस नहीं है। फिर भी अभी इसमें काफ़ी टाइम लग सकता है। 2020 में तो रिप्लेसमेंट पैनल नहीं आएगा, 2021 में ही जब कैंडिडेट के ज्वाइनिंग ट्रेनिंग हो जाएंगे उसके बाद ही रिप्लेसमेंट पैनल आने का चांस है। अब फ्रेंड्स बात करें टेक्नीशियन वाले कैंडिडेट की, तो टेक्नीशियन वाले कैंडिडेट के मैक्सिमम जोन में ज्वाइनिंग हो चुकी है और इनके जल्द ही रिप्लेसमेंट पैनल आने के चांस हैं। तो फ्रेंड्स ये वीडियो के माध्यम से मैंने आपको अपडेट दे दिया। वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों के पास एक बार इसे शेयर कर दीजिए और इसकी पीडीएफ फाइल का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद, नमस्कार।